है अलो स्टूडेंट्स माइनेम इस आमित गाक सो डिस इस आवर डवल्यू पीप सीरीज दैट इस विदाउट पैन पेपर तो सी सेट के कुछ से उन्देट और पॉर स्कुर्ण तो इसका सीधा आंसर है वन जीरोट वन इतना इतना इस टाइम लगेगा इप आप स्कुरों 75 तो लगेंगे तो जी आज देख रहे होंगे तिलक लगा है और यह सब क्यूंकि आज गुरुप पुर्णेमा तो इस गुरु पुर्णेमा के अफसर पर मैं अपने सभी गुरुओं को नमस्कार उनका आसिर्वाद चाहूंगा और जिन जिन स्टूडेंट ने मुझे गुरु पुर्णेमा की सुब खामनाई बेजी है तो उन सब के लिए धन्यवाद जिन गुरु और एस टीचर आज एक मैसेज जरूर दूँगा आप लोगों को जो अपना IAS की प्रिपेरेशन कर रहे हैं वही आपका ड्रिम है IAS तो अपना ड्रिम IAS का ही प्रिपेरेशन रखें तो कहीं बर क्या होता है प्रिपेरेशन के दोरान आप टीचर से इंफुलेंस हो जाते हो अब ओजा जी की देखोंगे जी फैन फॉलिंग बड़ी अच्छी है काफी सारे टीचर है फाइनेशली भी अच्छा है ठीक है और वाजिराम में जब कोचिंग करते देखते हैं टीचर 600 स्टूडेंट को पढ़ा रहा है तो अम दर से मन करता है बही बन जाए आप कोँगे मेरे को कैसे पता साज भी कभी बहुत ही तो हम भी जब स्टूडेंट हमारा भी मन कर रहा था और बन गे टीचर तो मैं यही कोँगा भाई आई एस बनो टीचर बनने के लिए पते क्या होगा आपका जब तक आप उस लाइन में आउंगे अपने चार भाई वहाँ पे स्टूडेंट से ज़्यादा टीचर हैं तो दिली राए है आपको कि भाई टीचर का फिल्ड इतना इजी नहीं है और हम तो अच्छे वक्त में इस फिल्ड में एंटर हो गए आपके लिए तो इतना ज़्यादा कंपेटीचन होने वाला है ऐसे टीचर इस भीड में गुमो जाओंगे और एक डीसी का जो रुत्व है ना भाई साब सेल्यूट है उसको सारे रिष्टेदार कहेंगे भाई हमारा बच्चा डीसी है टीचर की कोई वेल्यों कोई नहीं कहता कभी-कभी तामें कहते हैं ट्यूशन पढ़ाता है तो भाई यही कह रहा को आपका मन कर रहा है कि मुझे टीचिंग करनी है टीचिंग एक अच्छा प्रोवेशन है बढ़िया है सब चीज़ है चलो खुदा ना खासता अगर पढ़ाना पढ़े पढ़ा लेना बट जो आपका ड्रीम है आई एस बनने का उसको मताब डाइल्यूट करो क्योंकि आज आपने सोच लें आपने टीचर बनना है तो बगवान कहाया ना जी सरस्वती बैटी होती है एक बार जुबान पे दिन में तो क्या पता टीचर ही बन जाओ वही आप बोलो मेरे को आई-स बनना है तो बगवान सुनेंगे आई-स बनोंगे आप तो मेरा ये कहना है जी आप influence सब की नहीं होती तो टीचर लेक टीचिंग एक अच्छा प्रोफेशन है बट आपका जो ड्रीम है उसका कोई मुकाबला नहीं है और आप जाके स्कूल में मतलब यार लेक्चर लो लेक्चर इंदा से सेमिनार लो भही आप तो पूरे डिस्टिक के स्टूडेंट्स को बुला सकते हो तो आपको अगर मालो public speaking करनी है आपने घीड को मलब भासनी देना है आपने सेमिनार देना है तो आप एसे डीसी वी तो कर सकते हो अप ठीजी चलो अब आपना देखते हैं without pen and paper सेरिस मेरे दिल से मतलब message है आप लोगों के लिए आप अपने dream को dilute मत करिएगा ठीचर तो बन जाएंगे आप बाद में बट अपना dream अभी आई एस का ही रखना है आपने चलो जी 75 से 125 के square निकाल लेगा I will solve 3-4 question for you फिर आपके देखते हैं 2-2 second में कैसे आपका answer निकल रहा है अच्छा जी जैसे हम मैं तीन नमबर ले नहीं पहले मैं एक idea देता हूं I just give you idea so that there will not be confusion मानलो for example यह हंड़ेड एंट सिक स्क्वेर है तो हम shortcut में क्या गरेंगे के दो लिए टो पर्ट डिसज्त अब क्या होगा लेफ्ट राइट में क्या होगा यहां आएगा unit प्लेस यहां रिखे लेट टैन प्लेस ठीड़्िए और उनिक्स तन फिस यहां पे आएगा 100 यहां पे आएगा 1000 यहां पे इगा तैन थह OUSAND टी लिख देता हूं 10,000 प्लेस तो लेफ्ट साइड में कहा है 100 प्लेस और उससे बड़ा यहां पे 10 प्लेस और यूनिट प्लेस आए यह ध्यान लगना मैं यह लाइन की चुगा और इस तरफ जो होंगे वो यूनिट और 10 प्लेस के लिए फिक्स है एंड दिस इस पर हंडर प्लेस थाउजन प्लेस 10,000 प्लेस चलो देखो जी चलो पहले एक क्वेश्चन कर लेता हूं 106 को यह है ठीक है जी अब हमने निकाल ला है 106 को यह अब आपने माइन में क्या देखना है यह हंडर से कितना बढ़ा या कितना छोटा है अबने माइन में रखो यह वैली 100 प्लस 6 6 बढ़ा है 100 से तो लेफ्ट अट साइड एंड राइट साइड राइट राइट साइड में तो यह होगा प्लस 6 स्कुर्स और टू क्वेश्चन आई विल स्टेप वाई स्टेप आफ्टर देट वी विल डू विदाउट पैन पेपर तो राइट साइड में तो यह करना है प्लस तो इसमें हो जाएगा 106 प्लस 6 इस केस में हो जाएगा 108 प्लस 8 तो यहां पर हो गया जी 112 और यहां तो कभी लोजिक वाली सिरी स्टार्ट करूंगा तो हर चीज के लोजिक बताता जाओंगा हर चीज के पीछे लोजिक है तर इसकंसेट ब्याइंड टैट और लाइक वाट इस इंपोर्टेंट लाइक वी ड्राइफ रॉम दा लॉंग कट एक लॉंग कट मैंत रोगा जिसमें 10 स्टैप होंगे उसमें से पालतो के स्टैप हमने हटा दिये इस इस 1168 स्क्रेश चेक कर लो कैल्कुलेटर से 108 स्क्रेश 11664 और गारंटी यू इन दिस 75-125 स्केर यू विल बी पास्टर देन कैल्कुलेटर और अलसो कैल्कुलेटर से जाधा पात कैल्कुलेशन ओने वाली 109 and that is plus 9 तो यह हो गया 109 plus 9 और यहां पर क्या हो गया प्लस 9 स्क्रेश इस 11881 नाइं स्क्रेश एट यह सो 109 स्क्रेश 11881 11881 यह जैसे मैं आप से पूछ रहा हूं 104 स्क्रेश नौ भी ट्राइट इस 104 स्क्रेश तो वट इस इंपोर्टेश प्लस पूर तो इस हंडर एट प्लस पूर प्लस अर यहां पर हो जाएगा 4 स्क्रेश तो यह क्या हो गया 108 फॉर स्क्रेश 16 सीधा सिधा 10816 now here just wait if it is asked 112 square so left hand side is 112 plus 12 but right hand side here is 12 square I think you understood this ithne step आपको रच्छुके होंगे left hand side is this number plus 12 the difference with respect to 100 so we add in the number and this is 12 square now here this is 124 in your mind 12 square is 144 see what you have to do 2 square to 25 square you mug up 2 square से लेके 25 square के तो आपको रटे होने चीए आपके टिप्स पे होने चीए तो अब इसमें क्या है यह होग है unit place this is 10 place this is 100 place but 100 place तो यहां जाना चीए तो इस केरी फोरवड तो हम यहां को यहां ले जाएंगे तो अब यह बन जाएगा 1 2 5 double wait let me take one or two more example you will be perfect 111 square okay so this is 111 plus 11 क्योंकि यह 100 से 11 बड़ाया and this is 11 square है so what is this 122 this is 11 square is 121 ठीक इस 11 स्क्यर 121 यह 1 हो जाएगा carry for 1 so 12321 so 111 स्क्यरीज 1 2 3 2 1 चलाज 114 स्क्यर लेफ्टन साइड इन यह मैं 114 प्लस 14 मैं डारेक्ट भी लिख सकता हूं 128 राइट साइड होगा 14 स्क्यर विच इस 196 तो 96 यहां जाएगा 1 यहां केरी फोरवड 12996 सो 114 इस 12996 वजएगा 2 च्छी उच्छी तर लेफ विच्छा चार्ण 116 स्क्यर तो करना क्या है 116 in plus 6 in 16 square if there is a carry forward you take care of that carry forward 116 plus 16 16 square is 256 2 carry forward 132 256 so it is 13456 2 carry forward right side में दो ही नंबर होने चिये unit and 10 if extra you carry forward चलो try one more 121 square quickly 121 square so it is 121 plus 21 मेरे से पास होना चिये क्योंकि मैं हर स्टेप लिक रहा हूं 441 this is 142 441 4 carry forward 14641 so 121 square is 14641 now here one thing you have to be careful I have seen student they do that mistake if it is asked 103 square that is fine left hand side is 103 plus 3 right hand side 3 square this is 106 this is 9 some student by mistake it write 1069 but that is wrong I told you right side unit place 10 place so agar nahi है तो you write 09 you write 9 as 09 4 as 04 1 as 01 so answer is 10609 because this is 100 place the year 600 place over 1000 place 10,000 place so this is 10609 okay so here next is 102 square like we have to find so this is 2 square 102 plus 2 this is 104 4 kya होगा 04 तो 4 ना लिखके इसको लिखेंगे 04 so this is 10,400 402 square quickly just take your time 101 square अगर आप से कोई पूछ ले 101 square क्या होगा 101 में 1 एड किया और यहां पे 1 square 01 तो 10201 तो यह हंडर से बड़े वाले नंबर ना इतल यू 100 से छोटे like 96 square 100 minus 4 we take 100 as base 75 to 125 square value we take 100 as base तो यहां पे जो है इंपोर्टेंट चीज होगी minus 4 चलो steps are same number minus 4 left side is 96 minus 4 right side will be minus 4 square minus 4 square but here square of positive negative is same so this is 92 4 square is 16 in so this is your required answer same है बस यहां पे minus हो जाएगा like 93 square mind में रखो minus 7 mind में तो left hand side is 93 minus 7 right hand side is minus 7 square तो क्या हो गया it is 86 this is 49 864 so 93 square is 864 में यस हंजी सर 91 square फटा फट मेरा अंजर आ चुका है देखो इतनी बड़ी खूबी होती है like for mathematics like I will say my guru is my father my grandfather so like my grandfather calculation is like anything क्या था मैं उनसे कोई calculation पूछता था वो कहते थे हां क्या पूछा तुने and in the meanwhile mind में calculate कर लेते थे same with my father और मेरी तो उनसे 110 calculation है but here तो मैं अगर बोलू न 91 square हंजी सर जी मेरा answer आ चुका है उस ताइम में calculation कर रहा होता हूँ जैसे minus 9 है तो 82 हो गया 82 कहां से है 91 minus 9 और right side में क्या हो गया माइनस 9 square which is 81 तो यह हो गया 828 आपका माइनड फास्ट है चलो चेक करते हैं 92 square निकाल आ गया जी अंसर मेरा अंसर आ चुका है बस 92 minus 8 करने की देर है बाकि सब क्लियर है और 8 square क्या है 64 यस और नो बस इतना ही लिखना है हमने आंसर ही तो लिखना है 92 minus 4 84 और 8 का स्केर होता है 64 minus 8 का स्केर भी तो प्लस ही होता है तो इस 846 यहां पर होगा 12 का स्केर तो 76 12 का स्केर 144 यह इस पोजिटिव तो वन यहां एड होगा जाके तो तो इती सेवन सेवन डबल फॉर ओके जी 88 स्क्वेर क्या हो रहा है 77 डबल फॉर एक और कल्कुलेट कर दो मेरे लिए स्केर 89 स्क्वेर 89 स्क्वेर तो इस एटी नाइन माइनस इलेवन इस सेवन टी एट 11 स्क्वेर इस 121 वन कैरी फॉरवड सेवन नाइन टू चलो देखते हैं कितने फास हो गया एक और कल्कुलेशन कर देते हैं 86 ठीक है जी 86 माइनस 14 ही होगा और क्या है बस हो गया अंसर 72 उस तरफ आगया बाकी उस तरफ लाग यह क्या आएगा आपका 196 वन कैरी फॉरवड हो देगा 73 96 72 14 को स्क्वेर क्या है 196 वन कैरी फॉरवड सेवन ट्री नाइन स्क्वेर अच्छा लाइग 98 स्क्वेर दो कोशन ओर लेते हैं 97 स्क्वेर मैंनस टू तो यह होगा 96 माइनस टू का स्क्वेर होता है प्लस फॉर तो हमें जीरो फॉर लिखने यह द्यान लगठा हम 960 97 बिल्कुल जी 94 कैसे आया 97-3 यह 09 क्यों आया क्योंकि-3 का स्क्वेर होता है प्लस 9 बट हमें यहां पर unit place और 10 प्लेस दोनो लेने है 9409 so there is one announcement like here isa2 launches C set crash course by Amit Gag quantitative reasoning number reasoning data introduction complete slavery and fees we kept 4500 rupees to starting on 6th in August 2021 what is important here this is the live batch live class चलेंगी live class में you can ask your doubt तो live interaction रहेगा and after the class also there will be half an hour doubt session for those those who are not comfortable in mathematics especially reading comprehension भी करवाया जाएगा that will be taken by bonica मैं ठीके सीथ हम limited ही रखना है 100 से 150 से ज्यादा नहीं होगी तो you just enroll if you want to enroll ठीके सी चलो once again गुरुपर्णी मापे मेरी तरफ से धन्यवाद और मेरे सब गुरुओं को मेरा नमस्कार थेंक्यू वे मुच्छ